सभी कक्षा चार के छात्रों का स्वागत है। तो छात्रों, आज की इस वीडियो में हम आपको कक्षा चार जो आपका विषय पर्यावरण है उसके पाठ ग्यारह यानी कि फुलवारी, उसके बाद पाठ बारह और पाठ तेरह, इन तीनों चारों पाठों का पाठ चौदह तक के संपूर्ण पाठों का आपको हल बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जितने भी आपके फ्रेंड हैं उनकी हेल्प हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो छात्रों सबसे पहले आपका जो क्वेश्चन है पार्ट ग्यारह का फर्स्ट, वह है उत्तर प्रदेश का कन्नौज जिला किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर आपको उत्तर लिखना है इत्र। पेड़ों का सबसे आकर्षक एवं रंगीन भाग कहलाता है, यहाँ पर उत्तर लिखना है कली। इसके बाद है बगीचे में फूलों के बीच लगी तख्ती पर आप क्या लिखेंगे? तो फूल तोड़ना मना है, यह लिखेंगे। आपको तख्ती बनी होगी, आपको लिख देना है तख्ती बना के बनी में आप फूल तोड़ना मना है। फिर फूलों की घाटी कहाँ है? उत्तर लिखना है आपको छात्रों, फूलों की घाटी उत्तराखंड में है। फिर मैं फूलों का राजा हूँ, कई रंगों का होता हूँ, तो मेरी महक मीठी मीठी होती है, मैं कांटों से घिरा होता हूँ। कौन है यह? तो यह रहेगा गुलाब। इसके बाद देख सकते हो पांचवा प्रश्न आपका, आपके विद्यालय में फूलों का बगीचा है, बगीचे में रंग बिरंगे फूल हैं, फूलों की सुरक्षा के लिए आप क्या उपाय करेंगे? उत्तर लिखना है बगीचे के चारों ओर जाली लगा देंगे और साथ में बोर्ड लगाकर उसमें लिख देंगे फूल तोड़ना मना है। फिर जब सर्दी में आपकी त्वचा फट जाती है तो आपकी मम्मी कौन सा घरेलू उपाय करती हैं, लिखिए। उत्तर लिखना है सर्दी में हमारी मम्मी गुलाब की पत्तियों के की रस निकालकर त्वचा में लगाती हैं, यह उत्तर हो जाएगा। सातवां प्रश्न है आज मध्याह्न में भोलक आज मध्याह्न भोजन में पालक की दाल, कचनार की सब्जी और प्याज नींबू का सलाद आया है, बताइए ये पौधे के कौन से भाग हैं? उत्तर लिखना है पालक में पत्ते, कचनार में फल है, कचनार, नींबू एक फल है और प्याज क्या है, पत, आ, प्याज में हम पत्ते खाते हैं तो प्याज के पत्ते हो जाएंगे आपका। फिर है इत्र क्या होता है, किससे बनता है? उत्तर लिखना है आपको क्या, तो उत्तर लिखना है एक सुगंधित तरल इत्र कहलाता है। क्या एक सुगंधित तरल इत्र कहलाता है, यह फूलों से बनाया जाता है। इसके बाद आपका क्वेश्चन है नौवा, जो कि है आपका अपनी पसंद के पांच फूलों के नाम लिखकर तालिका पूर्ण कीजिए। देखो पहला है गुलाब, फिर पूछा है कहाँ होता है, तो झाड़ी में, झाड़ी होता है, पेड़ होता है, बेल होता है, तो झाड़ी पर लगते हैं। साल भर लगते हैं या किसी खास महीने में, तो लिखना है साल भर में। और जिनको आँख, जिनको बंद आंखों से खुशबू से पहचान सकते हैं तो हाँ। गुलमोहर दूसरा फूल का नाम, इसमें पेड़ तीसरे खंड में साल भर, तीसरे खंड में नहीं। फिर लिखना है चंपा, बेल में लगता है, एक खास महीने में लगता है और खुशबू से सूंघ सकते हैं। गेंदा झाड़ी में लगता है, किसी खास महीने में लगता है और इसे खुशबू की सहायता से सूंघ सकते हैं। जसवंत का फूल पेड़ में लगता है, साल भर लगता है और यहाँ पर आ जाएगा हाँ। दसवां प्रश्न है, चित्र देखकर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो चित्र में डिज़ाइन का नाम कौन सा है, उत्तर लिखना है मधुबनी। डिज़ाइन के लिए प्रसिद्ध जिला, तो ये भी मधुबनी। फिर है कब और कहाँ बनाई जाती है, तो खुशी के मौके पर दीवारों पर और आंगन में इस तरह के चित्र बनाए जाते हैं। फिर चित्र बनाने में किन रंगों का उपयोग किया जाता है, तो नीला, हल्दी, फूल, पेड़ों के रंग। फिर है यह रंग किसमें घोलकर बनाए जाते हैं, तो चूने में घोलकर, पिसे हुए चावल में घोलकर। प्रोजेक्ट कार्य में है शिक्षक दिवस पर शिक्षकों को आमंत्रण देने के लिए सूखे फूलों की रंग बिरंगी पंखुड़ी तथा पत्तियों से सजाकर आमंत्रण पत्र बनाइए। देखो इस प्रकार हमने आजू बाजू बनाई है यह क्या कहते हैं पंखुड़ियाँ, इस प्रकार से पत्तियाँ, है ना। तो आपको आजू बाजू बना लेनी है, लिखना है अपन आपका सर का जो भी नाम हो, आ, नहीं आपका सर का जो भी नाम हो वो यहाँ पर नहीं डालिएगा। देखो आप ऊपर में ऐसा डालिएगा, आमंत्रण पत्र लिखना है ना, तो आप ऐसा नाम भी डाल सकते हो वैसे, या फिर लिख सकते हो सभी शिक्षकगण, दीपक काट के सभी शिक्षक, ठीक है, सभी शिक्षकगण, इसके बाद या फिर से लिख सकते हो सभी शिक्षक, ठीक है, सभी शिक्षक कॉमा, जहाँ शिमला लिखा है शिमला काट के आपके स्कूल का नाम, ठीक है, और स्कूल कहाँ है ये नीचे वाली लाइन में। फिर प्रिय शिक्षक, प्रिय शिक्षक डाल दीजिएगा, यदि आपको किसी एक शिक्षक का डालना है उसका नाम भी डाल सकते हो। फिर इस प्रकार से पूरा लिख दीजिएगा, है ना। आज शिक्षक दिवस पर मैं आपको इस पत्र के माध्यम से बधाई देना चाहता हूँ, ऐसा पूरा लिख दीजिएगा आप, सजा के बस आजू बाजू से सबको सजाना बस है, ठीक है। अभी देखते हैं आपका नेक्स्ट पार्ट कौन सा है। नेक्स्ट पादल पार्ट है आपका पार्ट बारह, कैसे कैसे बदले घर। फर्स्ट क्वेश्चन में आपको उत्तर आएगा डेरा गाजी खान, दूसरे में आएगा 200 वर्ष, तीसरे में आएगा शाह यानी कि पेंटर। फिर अम्मा ने फर्श की लिपाई करने के लिए मिट्टी में गोबर को क्यों मिलाया था, तो इससे मिट्टी में कीड़े नहीं लगते। फिर पक्का घर बनाने के लिए किन किन चीज़ों का उपयोग किया जाता है, तो पक्का घर बनाने के लिए सीमेंट, ईंट, गिट्टी, सरिया, बालू आदि का उपयोग किया जाता है। फिर लकड़ी का सामान बनाने वाले को क्या कहते हैं, तो लकड़ी का सामान बनाने वाले को कारपेंटर कहते हैं। मकान में दीवार उठाने से पहले ज़मीन में खुदाई की जाती है, तो मकान में दीवार उठाने से पहले ज़मीन में खुदाई इसलिए की जाती है ताकि पिलर खड़े कर सकें और दीवार मजबूत बने। फिर पुराने समय में घरों को दीमक से बचाने के लिए क्या उपाय किया जाता था, तो पुराने समय में घरों को दीमक से बचाने के लिए नीम और कीकर की लकड़ी के फ्रेम बनाए जाते थे। फिर घर में बने टॉयलेट को किस प्रकार साफ करना चाहिए और क्यों? तो जो लोग टॉयलेट का उपयोग करते हैं उन्हें ही साफ करना चाहिए, ठीक है। आपके मकानों में अनेक परिवर्तन देखे होंगे, मकान के इन हिस्सों में हुए परिवर्तन को लिखिए। दीवार, मकान के हिस्से, दीवार, लकड़ी, मिट्टी, ईंटों, है ना, इन सबसे मिलकर बनी होती है। छत, लकड़ी, मिट्टी, ईंट, सीमेंट। फर्श, मिट्टी, सीमेंट, टाइल्स। फिर आपका नाइन्थ प्रश्न है, इसमें उत्तर आएगा आपका देश के बंटवारे के समय लोगों को बहुत सी कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, जैसे उन्हें अपने घर छोड़ने पड़े, अपना परिवार छोड़ना पड़ा, कैंप में रहना पड़ा आदि। दसवां प्रश्न आप देख सकते हो, तालिका में आपको गोला लगाना है तो पेंटर में गोला आ जाएगा, इलेक्ट्रीशियन में गोला आ जाएगा, यानी काम करने वाले जो लोग होते हैं उन्हें पेंटर कहते हैं, इलेक्ट्रीशियन कहते हैं, बढ़ई होते हैं, प्लम्बर होते हैं, मिस्त्री होते हैं, है ना, इस प्रकार से। इसके बाद आपको लिख देना है आ, कामगार का नाम, तो मिस्त्री, बढ़ई, पेंटर, इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर। मिस्त्री का कार्य क्या है? मकान बनाना है, खुद से लिखना पड़ेगा आपको। बढ़ई लकड़ी का सामान जैसे कि टेबल बनाना, लिख दीजिएगा बनाना, है ना। फिर दीवारों को कलर करना पेंटर का काम है, इलेक्ट्रीशियन का काम लाइट फिटिंग करना, प्लम्बर का नल फिटिंग करना। फिर आपका इसके बाद पार्ट तेरह है, पहाड़ों से समुद्र तक। यहाँ पर छात्रों जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें उत्तर रहेगा उल्टी दशा, सेकेंड क्वेश्चन में उत्तर रहेगा नमक, शक्कर, नींबू का रस, थर्ड में उत्तर रहेगा उपरोक्त सभी। इसके बाद जो आपका दूसरा क्वेश्चन है, आपके घर में पानी किस स्रोत से आता है? उत्तर डालिएगा हमारे घर में पानी सार्वजनिक नल से आता है, है ना। या फिर आपके घर में खुद हेडपम्प लिख सकते हो आप, हमारे घर में पानी कुआँ से आता है, या फिर हमारे घर में पानी हेडपम्प से आता है, है ना, इस प्रकार से आप लिख सकते हो। फिर नदी में मछलियों की संख्या कम होने का कारण क्या हो सकता है? तो नदी में मछलियों की संख्या कम होने का कारण है कि नदी प्रदूषित है। फिर गर्मियों में शरबत बनाने के लिए आप पानी में किन किन चीज़ों को डालते हैं? तो गर्मियों में शरबत बनाने के लिए हम पानी में शक्कर, नमक, नींबू का रस डालते हैं। अगला क्वेश्चन है, नदी तालाब में पानी के गंदा हो जाना के कोई तीन कारण लिखिए, यानी कि नदी और तालाब का पानी गंदा क्यों होता है, आपको तीन कारण बताने हैं। देखो, कई लोग तालाब में नहाते हैं, नदी में नहाते हैं, कपड़े धोते हैं, गंदा पानी बहाते हैं। इन तीनों कारणों के कारण क्या होता है, तालाब और नदी गंदे होते हैं। अगर पत्थर, प्लास्टिक, कांच और कूड़ा कचरा जैसी चीज़ें पानी में घुल जाएं तो क्या होगा? तो देखो, अगर पत्थर, प्लास्टिक, कांच और कूड़ा कचरा जैसी चीज़ें पानी में घुल जाएं तो पानी गंदा हो जाएगा, है ना, जो कि क्या है, बहुत खराब चीज़ है। इसके बाद है, गंदे पानी को पीने से पहले साफ क्यों करना क्यों ज़रूरी है? पानी साफ करने का एक उपाय भी लिखिए।
तो गंदे पानी को पीने से पहले साफ करना चाहिए ताकि हम बीमार ना हो, है ना। गंदा पानी पियेंगे तो उसमें कई प्रकार के कीटाणु रहते हैं, उनसे हमें बीमार हो जाएंगे उस पानी, गंदे पानी को पी के। इस कारण हमें साफ पानी पीना चाहिए। फिर पानी साफ उबाल कर किया जा सकता है, है ना। देखो जब पानी को उबालते हो तो जिसमें भी उसमें सूक्ष्म जीव कीटाणु होते हैं, उबालने से, पानी गर्म करने से वह जल के, है ना, तापमान के कारण ख़त्म हो जाते हैं, मर जाते हैं। फिर नदी के पानी व समुद्र के पानी में अंतर लिखिए। तो नदी का पानी पीने योग्य मीठा होता है और समुद्र का पानी खारा होता है क्योंकि नमक की मात्रा अधिक होती है उसमें। फिर अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित के उत्तर लिखिए। फर्स्ट है नदी में प्रदूषण के कारण। तो नदी में प्रदूषण क्यों होता है? फैक्ट्रियाँ, कपड़े धोना, जानवर नहाना आदि इनके कारण। फैक्ट्रियों से गंदा मलबा निकलता है, कचरा निकलता है, इकट्ठा होता है, वो नदी में जाता है। कपड़ा धोना, जानवर नहाना आदि। भारत की नदियों के नाम तो गंगा, यमुना, नर्मदा, ताप्ती, क्षिप्रा आदि सब भारत की नदियां हैं। पानी के प्राकृतिक स्रोत तो नदी, तालाब, झरने। भूजल उपयोग करने के तरीके तो कुआं बनाकर, बोरवेल द्वारा हम भूजल यानी कि ज़मीन को पानी निकाल सकते हैं। गंदे पानी से होने वाले रोग तो क्या है? उल्टी है, दस्त है, हैज़ा है आदि, ये सब गंदे पानी को पीने से होते हैं। फिर जल बचाओ पर एक स्लोगन लिखिए। तो जल है तो कल है, यह जल बचाने पर एक स्लोगन हो जाएगा। इसमें बा है जल संरक्षण बचाव पर एक पोस्टर बनाइए। तो चाहते हैं इस प्रकार से पोस्टर बना सकते हो। एक वृक्ष बना दीजिएगा किनारे पे, उसकी डहनी से एक आप हाथ टाइप से बना सकते हो, जो कि एक पृथ्वी बनाइएगा, गोल सा एक गोला बनाइएगा, उसमें कलर कर दीजिएगा, या तो आप हरा कर दीजिए और नीला, या फिर चाहो तो हरा नीला कर दीजिएगा दोनों बस, ठीक है, हरा और नीला ओनली। फिर नल बना के ऐसा पानी गिर रहा होगा और ये हाथ मतलब उस पानी को रोक रहा है, बचा रहा है पेड़ द्वारा। इस प्रकार से बना दीजिएगा, साइड में लिख दीजिएगा जल बहता है कल कल तभी जीवन, जल बहता कल कल तभी होता है जीवन सफल, फिर नहीं होगा कोई कल, जीवन होगा निर्मल जल, जल ही जीवन है। इस प्रकार से आप लिख दीजिएगा। तो छात्रों ये थे आपके कंप्लीट पार्ट 11, 12, 13 के उत्तर। नेक्स्ट वीडियो देखेंगे 14, 15, 16 के उत्तर। जब तक वीडियो को लाइक करना मत भूलिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जितने आपके फ्रेंड हैं उनकी हेल्प हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।